कभी उन लोगों से मिले हो जो कहते हैं कि हमारा अकाउंट हैक हो गया है? मैं उनकी बात नहीं कर रहा हूँ जो पासवर्ड भूलने पे एक नई आईडी बना के उस पर स्टोरी लगा दे, लास्ट अकाउंट गॉट हैक। नहीं नहीं, उनके अलावा भी होते हैं कुछ लोग जो ये कहते हैं। सो, हैकर्स कौन सी वो ट्रिक यूज़ करते हैं Forgot Password पेज पे जिससे अकाउंट हैक हो जाते हैं? और as a cyber security researcher आपको इसके बारे में पता होना चाहिए ताकि आप उसको हंट कर लें और उसको हंट करने के बाद रिपोर्ट कर पाओ और उसके बदले में पैसे कमा सको। तो आज हम अपनी series how to test for forgot password का फोर्थ पार्ट देखेंगे, जिसमें हम देखेंगे कि, कि कैसे कुछ bug bounty हंटर्स थोड़ा सा प्रेजेंस ऑफ माइंड लगा के अच्छी खासी बाउंटी अर्न करते हैं। आज इस वीडियो में हम देखेंगे कि कैसे रिस्पॉन्स में कुछ चीज़ों से आप किसी का भी अकाउंट हैक करके अपने दोस्तों में अपनी एक अलग पहचान बना सकते हो। सो, चलिए देखते हैं हम कैसे उन तरीकों से अपना Forgot Password पे टेस्ट कर सकते हैं। तो आज हम जिस चीज़ के बारे में जानेंगे वो है वीक क्रिप्टोग्राफी, जिसमें हम Forgot Password करें तो वीक क्रिप्टोग्राफी के वजह से हम अकाउंट टेक ओवर कर पाए, और जैसा कि और एथिकल हैकर्स इसे करते हैं। तो एक सेकेंड मैं अपना मेल ओपन कर लेता हूँ। ओके, तो विक्टिम, अभी यहाँ पे हम लोग देखेंगे रीसेट पासवर्ड, एक सेकेंड, ये रिक्रिएशन डॉट इन। तो यहाँ पे देखते हैं कि जैसे कि आप लोगों को यहाँ पे इसे मैं कॉपी कर लेता हूँ और यहाँ पे हमने इसको पेस्ट कर दिया। दूसरा हम देख लेते हैं रिक्रिएशन एन एस एफ, एक सेकेंड, एन एस एफ का देख लेते हैं। तो यहाँ पे है ये एन एस एफ का, तो इसको मैं पेस्ट कर लेता हूँ। उसके अलावा हम लोग देख लेते हैं रिक्रिएशन, ओके, रीसेट पासवर्ड देख लेते हैं।
रीसेट। तो यहाँ पे ओपेरा का भी है, हम लोग एक बार ओपेरा का देख लेते हैं। इसको हम कॉपी कर लेते हैं, एक सेकेंड, यहाँ पे मैं इसको पेस्ट कर देता हूँ, पेस्ट। इसके बाद हम लोग और देख लेते हैं और किसी अकाउंट का। यहाँ पे ये गेम मेकर का है, ये भी ओपेरा का ही वो है, तो इसको मैं करता हूँ कॉपी लिंक एड्रेस और यहाँ पे इसको हम लोग पेस्ट कर देते हैं। उसके बाद एक दो और देख लेते हैं हम लोग। स्क्वायर, ये भी वो है, तो इसका हम लोग करते हैं स्क्वायर पासवर्ड, ये तो दूसरा है। Facebook का देख लेते हैं, नहीं Facebook में भी नहीं आ रखा है। और कोई जिसका हम लोग पासवर्ड देख सकते हैं, जिस पे हमने कभी टेस्ट किया होगा। Twitter पे बहुत ज़्यादा आ रखा है। यहाँ पे ये भी, तो यहाँ पे एक स्टैक path है, उसका हम रीसेट पासवर्ड देख लेते हैं, कॉपी लिंक एड्रेस, और इसको हम यहाँ पे पेस्ट कर देते हैं। उसके बाद और एक और देख लेते हैं, बूस्ट, बूस्टलेट, तो इसका भी देख लेते हैं, इसको भी कॉपी। बूस्ट में भी है एक, इसमें बट नहीं है। सुपर ड्रग जो कि ए एस वॉटसन ग्रुप है, उसका शायद, तो इसको मैं कॉपी कर लेता हूँ। यहाँ पे हमने कर लिया इसको पेस्ट, तो ओके, इसको हम लोग हटा देते हैं और इसको हम अभी इसको थोड़ा सा बड़ा करके देखते हैं। तो यहाँ पे जैसा कि आप देख सकते हैं, जो कि आपकी वेबसाइट है recreation dot G O V account reset, और उसके बाद एक टोकन है। सेकंड वाले में है हमारे पास H T T P S honorary Honorary awards, NSF site account, reset password, user ID और फिर उसके बाद है रीसेट टोकन, और इसमें यूज़र आईडी, फिर उसके बाद है की। इसमें सीधा एक टोकन है रीसेट पासवर्ड, इसमें रीसेट एक टिकट है, यहाँ पर रीसेट पासवर्ड ये रहा, और इसमें है लॉगिन टोकन ये रहा। तो इस वाले में तो आप लोग एक चीज़ चेक कर सकते हो जो कि मुझे लग रहा है, नहीं एक सेकेंड, कॉपी, और इसको हम लोग क्या करते हैं, एक सेकेंड मैं पहले एक बार बर्प ऑन कर लेता हूँ और नेक्स्ट स्टार्ट बर्प। अभी हमारा बर्प ऑन हो गया है, तो हम लोग यहाँ पे चलते हैं डीकोडर में, और डीकोडर में जाने के बाद मैं इसको कर देता हूँ पेस्ट, और पेस्ट करने के बाद मुझे जैसा कि ये दिख रहा है, ये पहले तो यूआरएल में एनकोड होगा और फिर बेस 64 में शायद, बट यहाँ पे हमें कुछ समझ नहीं आ रहा है, तो ऐसा हो सकता है। अभी इससे रिलेटेड हम लोग कुछ रिपोर्ट्स देख लेते हैं, जैसे कि मैं करता हूँ साइट, एक सेकेंड, हैकर, हैकर वन डॉट कॉम और क्रिप्टोग्राफी, तो क्रिप्टोग्राफिक इश्यूज हम लोग देखेंगे, वो आप Forgot Password पे भी देख सकते हैं और भी बहुत सारी जगह हैं। तो जैसे कि यहाँ पे ये तो डॉस से रिलेटेड है, एक second, weak cryptography for passwords, तो यहाँ पे तो जहाँ जैसा कि इसमें दिखा रखा है कि इनके पास एक पासवर्ड है और यहाँ पे ये डिकोड कर रहे हैं इसके थ्रू, तो यहाँ पे हम लोग भी एक बार ट्राई करते हैं। तो एक सेकेंड, इसको देखते हैं कौन सी हैशिंग है, मतलब आप लोगों को बहुत बार समझ नहीं आएगा, तो ऐसे इसमें ट्राई कर सकते हैं, तो इसमें कोई बता नहीं पा रहा है ये। ओके, तो हम लोग एक काम करते हैं, इसको कॉपी करते हैं, कॉपी, और फिर इसको हम लोग यहाँ पे पेस्ट करते हैं और इसको देखते हैं डिक्रिप्ट।
सेवरल हैशेस, तो इसमें भी नहीं, ये S H A two six two five six के लिए है, बट आप और टाइप की ट्राई कर सकते हैं, जैसे कि ये है। तो उन्होंने एक सेकेंड, यहाँ पे, यहाँ पे इसने क्या किया, इन्होंने अपना जो पासवर्ड है वो रिक्वेस्ट में मिला और उसको कॉपी किया, एनक्रिप्टेड पासवर्ड था वो, और उसको जब यहाँ पे पेस्ट किया तो वो उस पासवर्ड को डिक्रिप्ट कर पा रहे थे। तो सेकंड और हम देख लेते हैं, एक सेकंड यहाँ पे देख लेते हैं और इसको ओपन हो जाने देते हैं। तो यहाँ पे कुछ फाइल्स हैं, उसमें इन्होंने वो किया है, बट एक सेकेंड, Forgot Password, तो वीक पासवर्ड पॉलिसी इसमें देख लेते हैं हम लोग। यहाँ पे साइन अप किया इन्होंने पासवर्ड के साथ जो कि है विकास एट वन टू थ्री, और उसके बाद जब इन्होंने Forgot Password किया और चेंज किया तो ये तो बट अलग वो है इसमें तो। सो, इसमें क्या है, new password, request a new password, go to email, change the link, put the password, submit request, remove the authenticity token from the request and now forward. Okay, तो यहाँ पे इन्होंने क्या किया है कि ये हैकर वन पे गए और उसके बाद इन्होंने क्या किया, पा-, न्यू पासवर्ड रिक्वेस्ट किया, और उसके बाद जब ये मतलब ईमेल पे इनको एक लिंक आई, जब वहाँ पे उस लिंक में इन्होंने न्यू पासवर्ड किया और सबमिट करके इंटरसेप्ट किया रिक्वेस्ट को। जब इन्होंने रिक्वेस्ट को इंटरसेप्ट किया उसके बाद तो एक ऑथेंटिसिटी टोकन है जो, जैसे कि हमारे यहाँ पे ये कुछ टोकन्स है, इन टोकन को इसने चेंज कर दिया, मतलब रिमूव कर दिया। और जब ये इसको फॉरवर्ड किया तो इन्होंने देखा कि ये उस अकाउंट में लॉगिन हो गए हैं। तो ये वेरीफाई नहीं कर रहा है टोकन को। सो एक और, बट ये तो पॉलिसी है।
यहाँ पे एक और रिपोर्ट देख लेते हैं। एक सेकेंड, यहाँ पे समरी है, ओके, स्टेप्स टू रिप्रोड्यूस। तो यहाँ पे ये रजिस्ट्रेशन पेज पे गए, इन्होंने रजिस्ट्रेशन कंप्लीट की, लॉगिन हुए। उसके बाद जब इन्होंने लॉग आउट किया तो आ, अच्छा ये थोड़ा सा अलग है, इसमें इन्होंने बैक बटन वो अनेबल किया और उसके बाद फिर ये लॉगिन हो गए। बट ये मोस्टली केसेस में आ, वो नहीं होता है, अप्लाई नहीं करता है। तो इसके ऊपर हम लोग एक सेकेंड, अभी हम लोग कुछ पढ़ लेते हैं, मतलब वो देख लेते हैं। तो ये था अकाउंट्स और request password, receive new unique link और रीसेट पासवर्ड लिंक और रीसेट द पासवर्ड। उसके बाद इन्होंने क्या किया, अकाउंट वन और अकाउंट टू, दो अकाउंट की इन्होंने वो की लिंक ली और उसके बाद was equal number of character in the email as percentage twenty forty at at the rate. Okay, तो क्रिप्टोग्राफिक इशू है। तो जैसे कि यहाँ पे देख सकते हैं कि ये कुछ इनका अलग तरीके से वो हो रहा है, जेड डब्ल्यू पी और ये एट द रेट टू। अच्छा एक सेकेंड, इनकी एक ईमेल थी H Bothra twenty two plus one at the rate Gmail dot com और एक थी H Bothra twenty two plus one plus Harsh at the rate Gmail dot com. तो यहाँ पे इनका क्या हुआ है अकाउंट में, ये तो सेम है दोनों का, percentage forty, percentage forty one two plus okay. तो जब इन्होंने ये सीजर साइफर की के थ्रू इनको पासवर्ड रीसेट टोकन को वो किया, तो जब इन्होंने डिक्रिप्ट करके देखा तो यहाँ पे ये अपना जो टोकन है, एक सेकेंड, जैसे कि इन्होंने विक्टिम ईमेल ली जो कि है ये, और फिर इसको ईमेल को रिवर्स कर दिया, मतलब कि जैसे कि यहाँ पे कॉम की जगह मॉक हो गया, ये रहा मॉक, और जीमेल यहाँ पे आप इधर से पढ़ेंगे H Bothra twenty two at Gmail dot com, तो ये ऐसे हुआ और इसको एनक्रिप्ट किया सीजर साइफर की से, और उनका जो जो क्या नाम है, जो पासवर्ड आया है, मतलब जो कि टोकन आया है वो है ये। और ये आप अभी चेक कर सकते हैं कि जैसे कि यहाँ पे एक सेकेंड, तो एक सेकेंड एट द रेट ट्वेंटी टू, तो यहाँ पे जेड बी पी सेम वही है। मतलब ये क्या कर रहे हैं, पासवर्ड जो है वो इस वे में बना रहे हैं कि जैसे कि आप लोग देख सकते हैं यहाँ पे आ, हाँ, एक ईमेल है, इसको उल्टा कर दिया, रिवर्स कर दिया और फिर उसको एनक्रिप्ट किया, और उसके बाद जो पास वो आया है टोकन वो सेम ऐसा ही है, उसमें बस एट द रेट को हमें परसेंटेज फोर्टी से चेंज करना है। तो ये है एक और, और देख लेते हैं। तो ये तो अलग ही है, Forgot Password. तो यहाँ पे कुछ ये हैं, आप लोग पढ़ सकते हैं उसमें और देख सकते हैं इन रिपोर्ट्स के थ्रू कि हमें क्या-क्या मिल रहा है और कैसे-कैसे हमें इसको वो करना है। आ, हम लोग कैसे Forgot Password पे अकाउंट टेक ओवर या फिर बग ढूंढ सकते हैं, क्रिप्टोग्राफिक इश्यूज देख सकते हैं। और आपको डिक्रिप्ट करना थोड़ा सा देखना पड़ेगा, उसके लिए आप कुछ मतलब आ, हम इसके बाद आगे जो वीडियोस आएंगी उनमें हम देखेंगे कि कैसे हम लोग वो कर सकते हैं, बट हमें कोई प्रोग्राम वैसा नहीं ले सकते हैं, सो हम लोग टेस्टिंग एनवायरनमेंट में ही ट्राई करेंगे, तो उसके लिए हम लोग देखेंगे। तो उम्मीद करता हूँ कि आपको वीडियो अच्छी लगी होगी और आपने कुछ नया सीखा होगा। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, चैनल पे अगर आप नए हैं तो चैनल को Subscribe करें, और हम मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में। तब तक के लिए बाय बाय।